ऐतिहासिक यीशु की खोज आज विख्यात और पढ़ाई के संसार में बहुत ही महत्वपूर्ण विषय हो गया है और इसने नेशनल मैगजीन में बहुत ज़्यादा ध्यान आकर्षित किया, जैसे कि टाइम, न्यूज़ वीक और US news and world report. साथ ही मीडिया ने जीसस सेमिनार के इन वाक्यों की ओर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया है। खुद को चुनने वाले लिबरल ग्रुप ने नए नियम की बुद्धिमत्ता को बहुत ही कम प्रतिशत दिए हैं। आज हम ऐतिहासिक यीशु के विवादों पर आधारित सवालों का जवाब देंगे और यीशु के बारे में बहुत ऐतिहासिक सच्चाई है, ये बात दिखाएँगे। संसार के और नए नियम को छोड़ दूसरे स्रोतों से जो ये दिखाते हैं कि इतिहास का यीशु मसीह विश्वास का ही यीशु है। मेरे मेहमान हैं संसार के महान फिलोसोफर डॉक्टर गैरी हैबरमास। ये द हिस्टोरिकल जीसस किताब के लेखक हैं। इन्होंने मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी से पीएचडी की है और दूसरी doctorate degree Emmanuel College, Oxford, England से की है। डॉक्टर हैबरमास लिबर्टी यूनिवर्सिटी के फिलोसॉफी और थियोलॉजी के डिपार्टमेंट के चेयरमैन हैं और इन्होंने यीशु के जीवन पर सौ से भी ज़्यादा लेख लिखे हैं, जो बहुत से बुद्धिमत्ता के जनरल में आए हैं। साथ द जॉन एंकरबर्ग शो के इस एडिशन में जुड़ जाएँ और सीखें कि क्यों यीशु ऐतिहासिक समय से सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला व्यक्ति है। स्वागत है। आज हम तीन बातों को देखने वाले हैं। पहले कि कैसे आधुनिक विद्वान यीशु के बारे में अपने विचारों को बदल देती हैं, जैसे उसके जीवन को देखते हैं। क्या फिर भी बहुत ही मज़बूत ऐतिहासिक बुनियाद है कि यह विश्वास करे कि यीशु परमेश्वर और वो मुर्दों में से जी उठा? और फिर दूसरी बात, हम मुख्य सवाल को देखेंगे जो ऐतिहासिक यीशु के बारे में ये पृष्ठभूमि के जैसे है, और वो ये है कि नए नियम में जो चमत्कार पाए जाते हैं उसके बारे में क्या? क्या बीसवीं सदी का कोई विद्वान ये कह सकता है कि निश्चय वो हुए थे? और फिर तीसरी बात हम देखेंगे ऐसे बारह ऐतिहासिक सच्चाई जिसे आज सारे दोष निकालने वाले विद्वान स्वीकार करते हैं, जो हमें मज़बूत बुनियाद देते हैं कि हम ये विश्वास करें कि यीशु जीवित था, उसने परमेश्वर होने का दावा किया और वो क्रूस पर मरा और जी उठा। लेकिन पहले कि आधुनिक विद्वानों ने यीशु के बारे में अपने विचारों को क्यों बदल दिया, जैसे उसके जीवन के बारे में देखा। डॉक्टर गैरी हैबरमास ये बताते हैं।
खासकर नए नियम के विद्वान आज कहते हैं उन तीन समय के बारे में जहाँ पर ऐतिहासिक यीशु के बारे में जाँच बढ़ती गई थी। क्लासिकल समय, अब ऐसे कुछ प्रोटोटाइप है, यदि इंग्लिश डीएसएम में देखें या राइमरूस जैसे जर्मन रैशनलिज्म देखें, लेकिन प्रोटोटाइपिकल यानी ये ज़ोर देते हैं यीशु के जीवन पर, या लिबरल समय में जिसे ओल्ड लिबरलिज्म या जर्मन लिबरलिज्म कहते हैं। ये तो सच में अक्सर फिलोसॉफिकल साइड है जर्मन विचारधारा का, जो थियोलॉजी से आती है, और लगभग सौ साल तक क्या हुआ कि सबके पास लाइफ ऑफ़ जीसस था। जी हाँ, सच में बहुत सी किताबों का नाम था लाइफ ऑफ़ जीसस। और लिबरल विचारधारा का विचार मैं आपको बताता हूँ, वो है कि हम सुसमाचार का उपयोग कर सकते हैं ऐतिहासिक रूप में, जिसमें से दो नहीं निकाल दें। एक है डॉगमेटिक थियोलॉजी, ना कहे यीशु परमेश्वर का पुत्र था, मुर्दों में से जी उठा, उन्हें चमत्कार पसंद नहीं है, हमें डॉगमेटिक थियोलॉजी पसंद नहीं है, यानी ये निश्चित करने की बहस है।
और उन्हें अलौकिक पसंद नहीं है। तो उन्हें सुसमाचार चाहिए और कहते हैं, मुझे इतिहास बताइए। थियोलॉजी को निकाल दें, डॉगमेटिक थियोलॉजी और चमत्कारों को निकाल दें। क्या बाकी है? वो ऐतिहासिक इशू है। लगभग सौ साल से इसे कहते हैं the quest for historical Jesus. Albert Schweitzer की विख्यात किताब जो एक सदी पहले आई, जिसमें शुरू के सारे लिबरल को एक साथ रखा, जैसे डेविड स्ट्रॉस। अब डेविड स्ट्रॉस तो रुडोल्फ बुल्टमैन के पहले आए, पहले क्वेस्ट के बाद, जिसे लोग कहते हैं नो क्वेस्ट समय। रुडोल्फ बुल्टमैन, कार्ल बार्ट, वो नहीं सोचते कि हमें ऐतिहासिक यीशु के पीछे जाना चाहिए क्योंकि विश्वास काफी है। विश्वास इतिहास पर आधारित नहीं है, क्षमायाचक विरोध है। यानी यह क्लासिकल लिबरल समय है। जर्मन लिबरलिज्म यीशु का जीवन उसके बाद बिना क्वेस्ट का समय था। राज था बार्ट और बुल्टमैन का। बार्ट सामने आते हैं 1916 में, 1918 में, और उनकी विख्यात पत्री जो रोम को लिखी थी पहले विश्व युद्ध के करीब। बुल्टमैन बड़े विख्यात होते हैं, विख्यात व्यक्ति सन 1940 में। उसके कुछ समय बाद उनका ऐसे न्यू टेस्टामेंट ऑफ मेथोडोलॉजी, और सन 1960 तक वो विख्यात नहीं था कि ऐतिहासिक यीशु का और अध्ययन करें। लेकिन 1950 में Ernst Käsemann, Gunter Bornkamm, James Robinson, Bultmann के विद्यार्थियों ने कहा, चलिए रुकिए एक मिनट, हम यहाँ बहुत आगे जा रहे हैं। और 1950 में बहुत महत्वपूर्ण पब्लिकेशन आया, जैसे गुंटर बॉर्नकैम्प का जीसस ऑफ नाजरत। उन्होंने कहा, हमारे मेंटर रुडोल्फ बुल्टमैन बहुत आगे जा रहे हैं, विश्वास इतिहास पर आधारित नहीं है, वो कहते हैं ये सच है, लेकिन हमें ऐतिहासिक इशू की जरूरत है, या कम से कम कुछ चाहिए, या फिर हम उसे लेजेंड के पन्नों में ऐसे ही जाने देने वाले हैं। तो हम ऐतिहासिक इशू के बारे में कुछ कह सकते हैं, जैसे उनके मेंटर बुल्टमैन, वो नहीं सोचते हैं कि विश्वास इतिहास पर आधारित है। ये दूसरी क्वेस्ट है ऐतिहासिक इशू के बारे में, या जिसे न्यू क्वेस्ट कहते हैं। ये चलन थोड़े समय तक रहा, जिसे ऐतिहासिक इशू का तीसरा क्वेस्ट कहा गया। कुछ फोररनर्स थे सन 1970 में, लेकिन 80 और 90 में हम बहुत सी किताबों को देखते हैं हर थियोलॉजिकल दृष्टिकोण से, बाएं से, मध्य में और दाहिने तक, और ये किताबें हमें बताती हैं कि हम यीशु के बारे में क्या जान सकते हैं। अब ये तो तीनों समय में सबसे अजीब है जो हमें वर्तमान तक लाता है, लेकिन यही तो तीसरी क्वेस्ट तक इन सारी किताबों में समान बात है। सब लोग सहमत है कि यीशु यहूदी व्यक्ति था और हमें यीशु की यहूदी पृष्ठभूमि से परे उसे देखना होगा। यहूदी विचारधारा महत्वपूर्ण है, यहूदी समाजवाद महत्वपूर्ण है, और वो यीशु के जीवन का समय यहूदी कैलेंडर में रखना चाहते हैं, रुडोल्फ बुल्टमैन के नॉस्टिक कैलेंडर में नहीं। जी हाँ, बिल्कुल नहीं। यानी ये तीन क्वेस्ट हैं, 19वीं सदी और यीशु के जीवन के बारे में 100 साल तक चर्चा। न्यू क्वेस्ट कुछ दशक तक थी और अब हम तीसरी क्वेस्ट के कुछ दशक में हैं।
और यह मज़बूत होता है, इस पर विवाद है, ऐतिहासिक इशू पर विवाद है, यह आज की थियोलॉजी में मुख्य मुद्दा है।
अब इन सारी पृष्ठभूमि के विरुद्ध में नए नियम में पाए जाने वाले चमत्कारों के बारे में क्या? क्या ये बीसवीं सदी के इतिहासकार के लिए संभव है कि कि वो ये निष्कर्ष निकाले कि यीशु ने सच में चमत्कार किए थे और वो सच में मुर्दों में से जी उठा है? और इस विषय पर डॉक्टर हैबरमास विख्यात एक्सपर्ट हैं, जिन्होंने संसार के विख्यात फिलोसोफर एंथनी फ्लू के साथ इस पर बहस की। इन्होंने बुद्धिमत्ता से परिपूर्ण ऐसे बहुत से लेख लिखे हैं। इनके जवाब को सुनिए।
अब यह हमें चमत्कारों के सवाल पर लाता है। पहली क्वेस्ट को दूर रखिए। दूसरी क्वेस्ट सच में दिलचस्प नहीं थी। तीसरी क्वेस्ट यानी यीशु के चमत्कार के बारे में सवाल तो वर्तमान में बड़ा मुद्दा है। और चमत्कार तो तीन भागों में बांटे गए हैं। दुष्ट आत्मा निकालना, चंगाई के चमत्कार और प्रकृति के चमत्कार। दोष निकालने वाले इन बातों के लिए थोड़े खुले हैं कि यहाँ कुछ हो रहा है। यानी यीशु ने सोचा कि उसने लोगों को चंगाई दी और लोगों ने सोचा कि उसने उन्हें चंगाई दी। उसने सोचा कि दुष्ट आत्माएँ निकाली, जिनमें दुष्ट आत्माएँ थी, उन्होंने सोचा कि दुष्ट आत्मा चली गई। वो सच में ऐतिहासिक बातों में काम करते हैं। लेकिन अलौकिक होने के बारे में क्या? क्या चमत्कार बहुत से विद्वान लोगों के लिए खुली बात है? वो नहीं सोचते हैं कि ये समय है जब परमेश्वर के बारे में कहे कि वो इतिहास में काम किया। लेकिन एक बात मैं सीधा कहना चाहूँगा कि ये कुछ अनुमान लगाकर कहना कि सुनो, हम आधुनिक है, हम चमत्कारों में विश्वास नहीं कर सकते हैं। ये किसी बात तक जाने का तरीका नहीं है। ये सबूत वाला संसार है, वैज्ञानिक संसार है। हम सब कुछ तथ्यों के आधार पर देखते हैं। अब यदि हम डेटा देखें, ऐसा दिखता है कि कुछ हुआ है, शायद चमत्कार हो। हमें चमत्कार के इस सवाल को थोड़ा अलग रखना होगा और पहले ऐतिहासिक सवाल पूछें, चमत्कार के साथ क्या हुआ, पुनरुत्थान का क्या हुआ? हमें अभी निर्णय नहीं लेना है कि क्या परमेश्वर ने यीशु को जीवित किया। शुरू में यही कहना होगा, समय और स्थान में क्या हुआ। क्या यीशु नाम का कोई मनुष्य था? क्या वो क्रूस पर मरा? और क्या उसके चेलों ने उसे फिर से देखा? अभी हम ये ना पूछे क्या ये परमेश्वर ने किया है। इतिहासकार क्या कहते हैं? उनके पास साधन नहीं है कि आपको बताएँ और चमत्कार पर चर्चा करें, लेकिन उनके पास ये कहने के साधन है, ये व्यक्ति चला और बोला पहली सदी के पैलेस्टाइन में। दूसरी बात, उनके पास साधन है कि कहे वो क्रूस पर मरा रोमी क्रूसीकरण के कारण। उनके पास ये कहने के साधन है, लोगों ने विश्वास किया कि उसे बाद में देखा। एक तरह से मैं कहना चाहता हूँ कि चमत्कार पूरी तरह से दूर नहीं कर सकते हैं, लेकिन दूसरी ओर में कहूँगा कि चलिए पहले देखें कि अच्छा इतिहास क्या है और वो सवाल पूछेंगे कि क्या ये चमत्कारी हो सकता है। मैं यहाँ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इतिहासकार के पास चुनाव नहीं है, लेकिन इन तथ्यों की बात को लें और उस दिशा में जाएँ जो डेटा बताता है। यदि इतिहास कहता है कि यीशु ऐसे ऐसे था, तो हमें उसे देखने के लिए खुला होना होगा। अब पुनरुत्थान था, इससे मेरा अर्थ इस तरह है, मैं जानना चाहता हूँ कि यीशु नासरी नाम का व्यक्ति इस पृथ्वी पर चलता फिरता और बातें करता था लगभग 25, 27 और 28 सन में। ठीक है, इतिहासकार कहते हैं, ओ हाँ, कोई नहीं सोचता कि वो जीवित नहीं था। रुडोल्फ बुल्टमैन ने कहा कि हम लोगों की दया पर है जिन्होंने संदेह दिया और इनकार किया कि इतिहास में यीशु चलता फिरता और बातें करता था। तो इतिहासकार कहते हैं हाँ, हमारे पास उसके लिए डेटा है, वो मरा था, कोई समस्या नहीं, सब लोग मरते हैं। इतिहासकार कहते हैं इस मार्ग पर चलें जी ये क्रूस पर लाता है। रोमियो ने यीशु को लटकाया, क्रूस पर लटकाया, वो मरा। ये इतिहास से ले सकते हैं। जब पुनरुत्थान की बात आती है तो लोग निराश हो जाते हैं। मैं यही कहना चाह रहा हूं। चलिए ये सवाल नहीं पूछते हैं कि क्या परमेश्वर ने उसे कब्र से बाहर निकाला। चलिए एक आसान सवाल पूछते हैं। यीशु नासरी जो पैलेस्टाइन में चलता और बातें करता था और माना जाता है कि वो क्रूस पर चढ़ा गया, क्या किसी ने उसे जीवित देखने का दावा किया है? क्रूस के बाद क्या लोग उसके साथ बातें करते चलते और उसे स्पर्श करते थे? सी एस लुइस कहते हैं कि इस घटना का चमत्कारी भाग तो यह है कि शुरू की बात है जहां इतिहास आता है, उसके बाद सब कुछ बहुत सामान्य है। उदाहरण के लिए, यदि यीशु ने रोटी और मछली बहुगुणित की थी पांच हजार लोगों के लिए, उसने चमत्कार के बाद बहुत गुणन हुआ, सबने खाया, सबका पेट भर गया, सब थक गए। खाने के बाद यही होता है। यानी जानते हैं कुछ बायोलॉजिकल बातें होती हैं, खाने के बाद यही होता है। चमत्कार तो बहुगुणन है, ये खाना और दूसरी बात नहीं। जी उठने के लेखे में हम एक सरल सवाल पूछते हैं, क्या यीशु नाम का कोई मनुष्य था? क्या वह क्रूस पर मरा? और क्या लोगों ने दावा किया कि उसे बाद में देखा? यदि ऐसा है तो क्यों? ये ऐसे दावे हैं जिस पर इतिहासकार उंगली उठा सकते हैं। हमारे पास डेटा है।
अब इस प्रोग्राम के दौरान आपने सुना डॉक्टर हैबरमास निरंतर बता रहे थे यीशु के बारे में ऐतिहासिक सच्चाइयों को, जिसे सब दोष निकालने वाले विद्वान स्वीकार करते हैं। और ये क्या है? मैंने उनसे निवेदन किया कि आपको ये बारह सच्चाई बताएँ और ये भी बताएँ कि सारे विद्वान इसे क्यों स्वीकार करते हैं। सुनिए।
यहां सवाल है अवश्य ही हमारे पास किस तरह का डेटा है, ये सच्चाई क्या है जिसके बारे में कहते हैं, क्योंकि लोग चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि कोई सच्चाई नहीं है। ठीक है, हमारे दर्शक कौन हैं? इवेंजेलिकल नए नियम के टेक्स्ट को देखकर कहेंगे सच्चाई हर जगह पर है। जब भी मैं पढ़कर कुछ पाता हूं तो सच्चाई है। मैं विश्वास करता हूं कि वचन प्रोत्साहित किया गया है। दूसरे लोग कहेंगे नहीं, ये केवल प्राचीन लिटरेचर की किताब है। अब आपको यह सवाल पूछना होगा कि किस तथ्य पर विश्वास करें और किस पर नहीं। बहुत से विद्वान आपको तथ्य की सूची देंगे उन घटनाओं के आसपास जिसे विश्वासी सुसमाचार कहते हैं। परखना, मृत्यु, गाड़ा जाना, यीशु का जी उठना, और ऐसे बारह तथ्य हैं, कम से कम बारह। बहुत से विद्वान इसे ज्यादा बताते हैं, लेकिन कम से कम बारह तथ्य हैं जिसे दोष निकालने वाले विद्वान मानते हैं, वो इन सबको मानते हैं। पहला, यीशु क्रूसीकरण के कारण मरा। दूसरा, वो गाड़ा गया। इन बातों के बारे में कुछ अजीब नहीं है, सब लोग मरते हैं और कई लोग को गाड़ा जाता है। तीसरा, उसकी मृत्यु के कारण उसके चेले डर गए और आशा खो बैठे, सोचा कि उसका जीवन खत्म हो गया। आपका सबसे अच्छा मित्र अचानक मर जाए तो आप क्या कहेंगे? चौथा, मैं मानता हूँ कि सब लोग इसे स्वीकार नहीं करते, लेकिन बहुत विद्वान मानते हैं कि जिस कब्र में उसे दफनाया गया, वो कुछ दिनों के बाद खाली पाई गई। पांचवा, चेलों ने अनुभव किया, और मैं इस तरह कहूँगा जिसे दोष निकालने वाले स्वीकार करेंगे। चेलों ने अनुभव किया जो उन्होंने विश्वास किया कि ये जी उठे यीशु का प्रकटीकरण है। उन्होंने सोचा कि यीशु उन पर प्रकट हुआ है। छठा, इस अनुभव के कारण वो संदेह करने वाले से बदल गए। कहा जाए तो वो अपनी ही छाया से डरते थे। अवश्य ही यीशु के साथ इनकी पहचान से डरते थे और वो उसकी मृत्यु और जी उठने के बारे में घोषणा करने लगे। सातवां, ये संदेश शुरू के चर्च में मुख्य प्रचार था। याद रखिए, पौलुस ने कहा, पहला महत्व है यीशु की मृत्यु, गाड़ा जाना और जी उठना। आठवां, खासकर यह संदेश यरूशलेम के प्रांत में प्रचार किया गया। यहाँ यीशु मरा और गाड़ा गया उसके कुछ समय पहले ही। नवा, प्रचार के परिणाम में चर्च का जन्म हुआ और वो बढ़ता गया। दसवां, रविवार आराधना का दिन हो गया और यह यहूदी विश्वासियों के लिए महत्वपूर्ण था। ग्यारहवां, याकूब जो दोष निकालने वाला था वो भी विश्वास में आया और उसने विश्वास किया कि उसने जी उठे यीशु को देखा। और बारहवां, कुछ साल बाद पौलुस एक अनुभव के द्वारा बदल गया और उसने भी विश्वास किया कि यह जी उठे यीशु का प्रकटीकरण है। मैं तो बस यही कह रहा हूं कि खाली कब्र की बात छोड़कर सब दोष निकालने वाले विद्वान इस सूची को ऐतिहासिक रूप में स्वीकार करते हैं और उनमें से बहुत से खाली कब्र को भी मानते हैं। और यदि आप ऐतिहासिक यीशु के बारे में कुछ लेख को देखना चाहते हैं दूसरों की किताबों में, तो आप पाएँगे कि दोष निकालने वाले विद्वान इसे स्वीकार करते हैं। शायद आप कहें, रुकिए एक मिनट, बारह तो बुरे नहीं हैं, क्या हम इसे घटा सकते हैं? दोष निकालने वाले हम जो लेते हैं उसमें और भी चुनाव करना चाहते हैं। ठीक है, चलिए अब मैं इस सूची को घटाकर चार, पांच या छह लेता हूं। तो मैं इस तरह से कहता हूं, अगर मैं इसे घटाना चाहूं तो यीशु क्रूसीकरण के कारण मरा। चेलों ने अनुभव किया कि उन्होंने विश्वास किया ये जी उठे यीशु का प्रकटीकरण था। उनका जीवन बदल गया उसके कारण। और बाद में तारशिश का शाऊल विश्वास करता है कि वो यीशु पर विश्वास करने लगा और उसके सामने जी उठे यीशु के प्रकटीकरण के कारण। ये चार मुश्किल तथ्य हैं जो सामान्य रूप में कोई भी आपको बताएगा, और मैं सोचता हूं कि हम केस बना सकते हैं इस मुख्य घोषणा पर जो यीशु की मृत्यु और जी उठना था, जो केवल इन चार तथ्यों पर आधारित है।
अब ये तो केवल बारह तथ्य हैं जिसे सभी दोष निकालने वाले विद्वान स्वीकार करते हैं और कुछ दोष निकालने वाले बीस से भी ज्यादा मानते हैं। लेकिन डॉक्टर हैबरमास विश्वास करते हैं कि उन्हें केवल चार से छह ऐसे तथ्य चाहिए कि मजबूत ऐतिहासिक बुनियाद को बनाएं कि ये कहे कि यीशु जीवित था, क्रूस पर मरा और मुर्दों में से जी उठा। आप इनके विवरण को सुनिए।
अब तक हमने चार तथ्यों को देखा है, जो मैं सोचता हूँ कि बहुत से दोष निकालने वाले लोग इसे स्वीकार करेंगे। ऐसे लोग जो इसके बीच में हैं और बाई ओर हैं। और कुछ लोग कहेंगे कि शुरू के विश्वासियों के प्रचार में पुनरुत्थान मुख्य संदेश था। तो ऐसे लोगों के साथ क्या करें जैसे यीशु का भाई याकूब दोष निकालने वाला था। और वो मसीह के पास आता है। सच तो यह है कि यीशु का जी उठने का प्रचार बहुत पहले आ गया, जैसे मैं हफ्तों पहले बता चुका था, पहले के प्रोग्राम में। इन चार तथ्यों के साथ क्या करें? अब मेरी बात यही है, कुछ दोष निकालने वाले बड़ी सूची देंगे और कुछ लोग दोष निकालने वाले शायद बीस दें। मैं कहता हूँ, मुझे बीस नहीं चाहिए, मुझे बारह ही चाहिए। और जो लोग कहते हैं क्या बारह से भी कम हो सकते हैं, तो कहता हूँ मेरे पास चार, पाँच, छह, सात ऐसे ही कुछ देखते हैं। यह अजीब बात है, क्यों? क्योंकि कोई भी ऐसे तथ्य नहीं बताते हैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ सूची को 12 से घटाकर 4, 5, 6 करता हूँ। मेरा कहना है कि इस डेटा के साथ और जो डेटा इस बात को नया बनाता है, और इस बात के लिए हमारे पास काफी बुनियाद है कि यह कहे कि यीशु मरा और वो मुर्दों में से जी उठा है। आप इस पूरी बात को ले सकते हैं केवल इन तथ्यों के द्वारा।
आज हमने आपको जो जानकारी दी है उसके लिए यही तो बुनियाद है। अगर आप इनमें से केवल चार या छह ले लें, ये यीशु के बारे में स्वीकार किए गए ऐतिहासिक तथ्यों को, ये तो निश्चय दूर कर देगा उन सारी नेचुरलिस्टिक थियरी को जो लाई जाती है और यीशु के मुर्दों में से जी उठने को प्रकट करते जाएगा। ये तथ्य बताते हैं कि यीशु ही परमेश्वर है और यीशु से दूर भागने के बजाय यीशु की ओर भाग कर आए क्षमा के लिए और अनंत जीवन के लिए। डॉक्टर हैबरमास बताते हैं।
बस ये चार, पाँच, छह, सात तथ्यों के द्वारा ये छोटा सा भाग जिसे दोष निकालने वाले मानते हैं, मैं कहता हूँ यही होता है कि इन तथ्यों में बड़ा सम्मान है नेचुरलिस्टिक थियरी के लिए। ये एक कहानी है जो कहती है कि सच में क्या हुआ था इस जगह से। यही पूरा तथ्य है। मैं कह रहा हूँ कि केवल ये छह तथ्यों में से ही आप दूर कर सकते हैं वो सब बड़े पर्यायी हाइपोथेसिस को, और इसी के साथ ही पुनरुत्थान के लिए सबसे उत्तम सबूत है जो इस सूची में है। सच में ये सूची किसी भी दोष निकालने वाले की सूची से छोटी है, वही सूची जो दोष निकालने वाले देते हैं। मतलब हम यहाँ कम तथ्य मांगते हैं जो कोई भी दे सकता है, बस इसकी दो मांगे हैं। ये केवल ऐसे नहीं जिसे सब दोष निकालने वाले मानते हैं, लेकिन दूसरी बात की ये दूसरे डेटा से व्यक्तिगत रूप में जुड़े हैं। कहिए कोई आकर ये कहता है मैं आपको चार नहीं दूँगा, मैं अजीब नहीं रहूँगा, मैं आपको कुछ नहीं दूँगा, तो इस व्यक्ति की बुनियाद से आप शुरू करें, शून्य से शुरू करें और सबूत देते जाएँ, एक दो तीन चार पांच छह, इन सब बातों के लिए सबूत दे। निष्कर्ष यही है कि केवल ये तथ्य नेचुरलिस्टिक थियरी को दूर करते हैं। और दूसरी बात की ये यीशु के जी उठने के लिए बड़े सबूत देते हैं। चलिए यहाँ बताने के लिए कहता हूँ कि किसी हल्की या कमजोर थियरी को ना लें। चलिए 19वीं सदी की सबसे विख्यात नेचुरलिस्टिक थियरी की बात को ले। हाइपोथेसिस कहते हैं कि यीशु मरा, ठीक है, लेकिन वो सच में मुर्दों में से नहीं जी उठा। चेलों ने भ्रम को देखा। हम जानते हैं कि भ्रम होते हैं। चलिए इसे मानते हैं कि उन्होंने भ्रम देखा। केवल इस सूची को देखते हुए ध्यान दीजिए। नंबर एक, चेलों ने अनुभव किया कि उन्होंने विश्वास किया जी उठे यीशु को देखा है। पौलुस कहता है कि यह घटना समूह में हुई। भ्रम एक से दूसरे को नहीं होते, ये समूह में नहीं होते। दूसरी बात, भ्रम तो कम होते हैं। जब हम समूह के बारे में कहते हैं, यानी कठोर दिल पतरस तो कोमल दिल मरियम, कोमल दिल यूहन्ना, मेरा कहना है कि अलग अलग लोग थे, अलग समय, अलग जगह थी। पौलुस कहता है, यहाँ कुछ लोग, वहाँ कुछ लोग और बाहर पाँच सौ थे। वो अलग जगह कहता है और ये सही है। मैं सटीकता से कहता हूँ कि ये सब लोग बिल्कुल सही मनोदशा में थे कि भ्रम को देख सके। ये एक तथ्य है। और फिर वो बदल गए, भ्रम नहीं बदलते हैं। और मैं उस भाई को जानता हूँ जिन्होंने भ्रम के बारे में रिसर्च किया, वो भी निजी तौर पे। और फिर लोगों ने यही कहा, मैंने अपना मन बदल दिया जब मेरे दोस्त ने कहा, एक तो ये नहीं होता है और दूसरा हम उसे नहीं देखते। तो क्या ये पुनरुत्थान के लिए उपयोगी है? मुर्दे नहीं जीते हैं और हमने उसे नहीं देखा जब तक इसे ना करे। यानी बदलाव दिखता है कि जो उन्होंने सिखाया उस पर सच में विश्वास किया। प्रेरित पौलुस के बारे में क्या? वो दिमागी बीमारी में नहीं था कि भ्रम देखे। मतलब ये तो दमिश्क के मार्ग पर जा रहा था। वो कहता है कि वो विश्वासियों को धमकाएँ। अब क्या वो जी उठे यीशु को देखना चाहेगा? और फिर है याकूब, यीशु का भाई, भीतर का। तो आप क्या सोचते हैं? यदि आपका बेटा या आपका भाई इस तरह ध्यान पाने लगे पूरे संसार में, और याकूब कहता है मुझे विश्वास नहीं, वो दोष निकालने वाला था, दोष निकालने वाले इसे मानते हैं। क्या याकूब दिमागी परेशानी में था कि भ्रम देख सके? मुझे नहीं लगता। यही कुछ समस्याएँ हैं। क्या शायद छह के लगभग जो इस सूची से आते हैं, इन तथ्यों की छोटी सूची जो हमने बताए हैं। मैं यहाँ एक उदाहरण बताने की कोशिश करता हूँ। कहिए कि हम लोगों के समूह से घिरे हैं और ये कंजर्वेटिव हैं और मुझे नए नियम के सारे तथ्य देते हैं। अवश्य ही यीशु जी उठा है। फिर अगले समूह में आते हैं, वो इसमें से ज्यादातर देते हैं यीशु जी उठा है, आप आगे और आगे जाएं और बाईं ओर जाएं, और यहाँ के लोग कहेंगे कि मैं आपको 10 या 12 देता हूँ। मैं कहता हूँ कि मैं इन 12 के साथ काम करता हूँ या केवल 4 के साथ काम करता हूँ। लेकिन जो व्यक्ति ये कहता है मैं आपको कोई तथ्य नहीं दूंगा, आप हर एक के पास जाकर हर एक को डेटा देते हैं। और निष्कर्ष ये है कि केवल ये तथ्य एक तरफ नेचुरलिस्टिक थियरी को दूर करते हैं और पुनरुत्थान के लिए सबसे उत्तम सबूत देते हैं।
आज हमारे साथ में जुड़ने के लिए धन्यवाद।